Hello friends, welcome to Studybuzz. CAT के रिजल्ट्स आ चुके हैं, जैट का एग्जाम हो चुका है। काफी सारे बच्चे खुश हैं अपने रिजल्ट को लेकर, काफी सारे बच्चे थोड़े डीमोटिवेटेड है, लेकिन ये सब टाइम आपको वेस्ट इस समय नहीं करना है, क्योंकि अब आपका मेजर एग्जाम आ रहा है जो है IIFT का एग्जाम। भाई अगर आपने फॉर्म फिल किया है एंड आपका कुछ भी रिजल्ट आया हो, कैसे भी प्रीवियस एग्जाम्स हुए हो, यहाँ पे अपने जो नेक्स्ट ट्वेंटी days हैं उसमें अपनी एनर्जी को बिल्कुल सही तरह से चैनलाइज करना है, तभी जाके अच्छे रिजल्ट्स आएंगे। मैं हमेशा एक बात बोलता हूं, अगर आप मेहनत कर रहे हो तो उसका रिजल्ट आपको मिलेगा जरूर, चाहे ऐसा हो दो एग्जाम बाद मिले, तीन एग्जाम बाद मिले। जो लोग बीच में गिव अप कर देंगे तो समझ लो आप एंड मोमेंट पे आके चीजों को छोड़ रहे हो। तो इस वीडियो में मैं आपको पूरी की पूरी IIFT की स्ट्रेटजी बताने वाला हूं, किस तरह से अपने ट्वेंटी days को यूज करना है, डे बाय डे आपका क्या स्टडी प्लानर होना चाहिए, क्या कट ऑफ्स रहती हैं, किस तरह से पूरे पेपर को समझना है, क्योंकि यहां पे सेक्शन कट ऑफ भी है, ओवरऑल कट ऑफ भी है, ठीक है। So my name is Saurabh Kothari, let's start. तो सबसे पहले भाई चैनल को सब्सक्राइब कर लेना एंड बेल आइकन को प्रेस कर देना, ताकि ऐसे जितने भी इंपॉर्टेंट वीडियोस हैं उसके नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहें। एंड इंस्टाग्राम पे हमारा चैनल है Studybuzz Education, इसको जाके फॉलो कर लेना है। डेली बेसिस पे vocab words, current affairs, quant shortcuts आपको मिलते रहते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं लास्ट ईयर के कट ऑफ की, ठीक है। कट ऑफ इंपॉर्टेंट है क्योंकि यहां से एक हमारा माइंडसेट तैयार होता है किस तरह का पेपर का डिफिकल्टी लेवल रहता है, ठीक है। तो अगर लास्ट ईयर के एग्जाम की बात करें तो 300 मार्क्स का एग्जाम था एंड जो जनरल की कट ऑफ थी वो 138 मार्क्स थी, ठीक है। 138 मार्क्स। और जनरल ईडब्ल्यूएस की अगर बात करें या ओबीसी की बात करें तो 115.5 मार्क्स कट ऑफ थी। एससी एसटी पीडब्ल्यू की बात करें तो 89 मार्क्स आपको लाने थे। अब 138 मार्क्स जो होते हैं दैट इज अप्रोक्सीमेट 46%, 115.5 की बात करें तो अप्रोक्सीमेटली 38% एंड 89 की अगर बात करें तो अप्रोक्सीमेटली 30%। तो आपको इतना पेपर अटेम्प्ट करना था ओवरऑल कट ऑफ क्लियर करने के लिए, लेकिन इसके साथ ही सेक्शनल कट ऑफ भी थी। अगर हम जनरल अवेयरनेस की बात करें तो 30 मार्क का सेक्शन था जिसमें आपके 5 मार्क्स कट ऑफ थी। वीएआरसी में 105 में से 34, डीआई में अगर आप देखोगे 90 में से 22 एंड क्वांट में अगर आप देखोगे तो 75 में से 15 मार्क्स लाने थे। अगर आप IIFT के पैटर्न की बात करोगे तो हर साल भाई इनका पैटर्न थोड़ा बहुत वेरी होता है। नंबर ऑफ सेक्शंस भी ये इंक्रीज कर देते हैं, कभी वर्बल एबिलिटी अलग बना देंगे, आरसी अलग बना देंगे, एलआर अलग बना देंगे, डीआई अलग बना देंगे, तो छह सेक्शंस भी ये दे देते हैं, पांच सेक्शन भी आपको दे सकते हैं एंड चार तो जनरली ये देते ही हैं। तो आपको यहाँ पे एक चीज हमेशा ध्यान रखनी है, जब आप IIFT के एग्जाम के लिए जा रहे हो तो इंस्ट्रक्शन बहुत ध्यान से रीड कर लेना, ठीक है। दूसरी अगर मैं आपसे बात करूं तो वो ये है कि यहाँ पे जो पेपर है वो आपका कैट जैट से थोड़ा डिफरेंट होता है, उसके कुछ रीजंस है। नंबर वन, आपका भाई यहाँ पे एक तो जीके आ जाता है जो काउंट होता है, जो कट ऑफ में काउंट होगा। सेकंड, अगर आप इसका वर्बल एबिलिटी आरसी देखोगे थोड़ा सा डिफरेंट होता है बाकी एग्जाम से, क्योंकि यहाँ पे भाई आपका हर एक टॉपिक ये कवर करता है। अगर हम एलआरडीआई की बात करें तो यहाँ पे बिल्कुल भी आपको ऐसे एलआरडीआई क्वेश्चन नहीं मिलेंगे जो बहुत ज्यादा कॉम्प्लिकेटेड होंगे, हिडन इंफॉर्मेशन होंगे। यहाँ पे आपको ज्यादातर।
कैलकुलेटिव इंटेंसिव क्वेश्चन मिलेंगे। अगर मैं बात करूं क्वांट्स की, तो क्वांट्स में काफी बार प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस रिपीट होते हैं, बहुत बार देखा गया IIFT में सिमिलर टाइप के क्वेश्चंस आ जाते हैं, तो ये चीज पे हमें यहाँ पे काम करना है, ठीक है। अब अगर हम आप बात करें कि क्या ये एग्जाम करना पॉसिबल है, क्रैक हो सकता है, तो डेफिनेटली हो सकता है। अगर आप 20 days बहुत सही से सिंसियर स्टडीज करो, अपना फोकस ओरिएंटेड रखो, तो अच्छा रिजल्ट आप ला सकते हो। मेरा हमेशा से एक ही फंडा रहता है, मैं आपको एक ही चीज बोलता हूं, अगर आप पढ़ाई करोगे उसका कोई ऑल्टरनेटिव नहीं है। सारी स्ट्रैटेजीज, हर एक चीज बाद में काम आती है, लेकिन अगर आप पढ़ रहे हो डेली, आप eight to ten hours devote कर रहे हो, तो उसका रिजल्ट आपको देखने को 100% मिलेगा। अगर आपने हमारा इंस्टाग्राम चैनल फॉलो किया हुआ, आपने देखा होगा हमने कैट के कितने सारे भाई रिजल्ट्स डाले, इतने अच्छे रिजल्ट्स आए हैं, 98, 99 परसेंटाइल, काफी सारे जैट बच्चों का पेपर इतना अच्छा हुआ जिन्होंने क्रैश कोर्स किया था, क्योंकि एक बिल्कुल पढ़ाई चैनलाइज हो जाती है भाई, डेली उठना है, मुझे 8 आवर्स पढ़ाई करनी है एंड ये चीज होनी है। इसी तरह से कैट एडवांस वर्कशॉप या फिर ईयरली बैचेस की बात करो, पेन ड्राइव कोर्सेज की बात करो, रिजल्ट इसीलिए आते हैं। उसमें जो एक कोचिंग का रोल होता है वो 30% होता है, 20% होता है, बट 70 टू 80% रोल आपका है। अगर आप अपना माइंडसेट क्लियर रखो कि मुझे पढ़ना है, रिजल्ट तो आ ही जाएगा, तो डेफिनेटली आप क्रैक कर लोगे। तो अगर आप इस समय IIFT को क्रैक करना चाहते हो तो 20 days भाई जान लगा दो, बिल्कुल अच्छे से मेहनत करनी है, ठीक है। अब यहां पे हमें स्ट्रैटेजी क्या बनानी है, सबसे पहले तो ये समझो, आपके सामने वर्बल एबिलिटी एंड आरसी का सेक्शन है, देन आपके सामने क्वांट्स का सेक्शन है, उसके बाद आपके सामने एलआरडीए का सेक्शन है, देन आपका जीके का सेक्शन है। सबसे पहली बात कि सेक्शनल कट ऑफ भी आपको क्लियर करनी है और ओवरऑल भी क्लियर करनी है। तो सेक्शनल कट ऑफ क्लियर करने का सबसे बेस्ट फंडा क्या है, जितने भी नंबर ऑफ क्वेश्चंस आए, बहुत ध्यान से बता रहा हूं, इस बात को समझ लेना, आप 1/3 के आसपास स्कोर कर लो, आपकी सेक्शनल कट ऑफ क्लियर हो जाएगी। तो अगर आपके सामने लेट से 30 क्वेश्चंस आए, तो अगर आपने 10 टू 12 क्वेश्चन कर दिए तो आपकी सेक्शनल कट ऑफ क्लियर हो जाएगी, ठीक है। तो किसी भी सेक्शन में, क्योंकि भाई IIFT में नंबर ऑफ क्वेश्चंस हर एक सेक्शन में चेंज होते रहते हैं हर साल, टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन भी वो कभी-कभी चेंज कर देते हैं। तो अगर ऐसा कुछ भी होता है तो आप ये मान के चलो सेक्शनल कट ऑफ अगर आपको बैरियर क्रॉस करना है तो 1/3 अटेम्प्ट कर दो सही से एक्यूरेसी के साथ, तो आपकी सेक्शनल कट ऑफ क्लियर हो जाएगी। एंड ओवरऑल अगर आपको क्लियर करना है तो मैंने जैसा आपको बताया 46% के आसपास, दैट मींस आप एक टारगेट लेके चलो 50% के आसपास आपको स्कोर करना है, ठीक है। तो आप एक अच्छी पोजीशन में आ जाओगे, सेफ स्कोर आपका बन जाएगा। अब यहां पे आप किसी भी सेक्शन को छोड़ोगे नहीं, आपको किसी भी सेक्शन को छोड़ना नहीं है। क्यों? क्योंकि हर एक सेक्शन काउंट होगा। दूसरी बात, कौन सा सेक्शन इजी आ जाए ये हमें पता नहीं है एग्जाम में, तो हर एक सेक्शन की जब हम प्रैक्टिस करेंगे, पढ़ाई करेंगे, तभी जाके हमारे रिजल्ट अच्छा आ पाएगा। इस एग्जाम में आपको भाई टॉपिक की विड्थ भी कवर करनी पड़ती है और डेप्थ भी कवर करनी पड़ती है। विड्थ से मतलब है हर एक टॉपिक आपको कवर करना है, बेसिक एलआर का, एडवांस एलआर का, डीआई का, क्वांट का हर एक टॉपिक देखना है और डेप्थ भी कवर करनी है। डेप्थ का मतलब हो गया उन टॉपिक के आपको मॉडरेट डिफिकल्ट क्वेश्चंस भी करने पड़ेंगे, क्योंकि IIFT exam नोन है अपना डिफिकल्टी लेवल बहुत ज्यादा वेरी करने के लिए। वो इजी भी कर सकता है और एक्सट्रीम डिफिकल्टी भी कर सकता है, कोई नहीं जानता। IIFT बहुत ही ज्यादा अनप्रेडिक्टेबल रहता है। तो आपको दोनों चीज पे फोकस करना है, ठीक है। अब ये दोनों चीज फोकस कैसे होगी, जब आपके सामने एक डिटेल time table होगा। तो मैं आपके लिए 20 डेज का एक टाइम टेबल बना रहा हूं एंड इस टाइम टेबल में मैंने एक तरह से वैसे टाइम टेबल बनाया कि आपको कुछ भी नहीं आता है। तो अगर आपको कुछ भी नहीं आता है तो डेली आपको 8 आवर्स कमिट करने पड़ेंगे, तब जाके आपका पूरा सिलेबस प्रॉपरली होगा। हाँ, ऐसा हो सकता है आपको इनमें से बहुत सारे टॉपिक्स आते हो, आपने बेसिक पढ़ रखा हो, आपको उसकी जरूरत ना हो, तो ये वाला प्लानर आप 5 टू 6 आवर्स में भी कंप्लीट आराम से कर सकते हो। मैंने जो 8 आवर्स टू 9 आवर्स का ये प्लानर बनाया है, इसमें हर एक टॉपिक आपको बिल्कुल बेसिक से कराया है, क्योंकि IIFT में हमें भाई प्रीवियस ईयर पेपर करने हैं, वो मैं आपको कराऊंगा, लास्ट के 5 से 7 साल के मॉक्स कराऊंगा एंड देन आपको हर एक टॉपिक क्लियर कराऊंगा, चाहे वो स्टैटिक जीके हो, करंट जीके हो, क्वांट हो, एलआरडी हो, वर्बल एबिलिटी हो। मैं बैच स्टार्ट कर रहा हूं फिफ्थ जनवरी से, ठीक है। अगर आप सेल्फ स्टडी कर रहे हो तो भी इसी प्लान को आपको फॉलो करना है। सबसे पहले आप IIFT 2019 लास्ट ईयर का पेपर दो, लास्ट ईयर का पेपर दो, बिकॉज लास्ट ईयर इन्होंने एग्जाम पैटर्न चेंज किया था, आपको आइडिया लग जाएगा क्या लेटेस्ट पैटर्न चल रहा है और किस तरह से पेपर आया था। क्या आप इस पेपर के अकॉर्डिंग 138 वाला जो कट ऑफ था वो बैरियर क्रॉस कर पा रहे हो, नहीं कर पा रहे तो कितना उससे पीछे हो, ये चीज अपने आप को नोट कर लेना ताकि आपको ये आइडिया लग जाए कितनी मेहनत करनी है। उसके बाद 6 जनवरी से स्टार्ट कर रहे हैं root words vocab, then LRDI, then आपको क्वांट स्पीड में टाइम एंड वर्क, देन यहाँ पे आपको जनवरी के करंट अफेयर्स, देन आपको स्टैटिक जीके में इकोनॉमी की वीडियो देखनी है। बिल्कुल टू द पॉइंट कंटेंट जो IIFT में पूछा जाता है वो आपको करना है। हर एक वीडियो मेरी अप्रोक्सीमेट 40 मिनट्स टू 1 आवर की होती है, तो हर दिन मैंने आपको 1 2 3 4 आप देख सकते हो 7 टू 8 वीडियोस प्रोवाइड करें, विच मींस भाई आपको क्या करना है, daily 8 to 9 hours commit करने हैं। तो अगर आप 8 से 9 घंटे पढ़ सकते हो तभी ये क्रैश कोर्स आपको ज्वाइन करना है, ठीक है। अगर आप कमिट ही नहीं कर सकते, भाई मैं तो नहीं पढ़ सकता, बस बैच ज्वाइन कर लो, मेरा एडमिशन हो जाए, then you are at the wrong place, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे हमें क्या करना है, वोकैब मास्टर का वीडियो देखना है क्योंकि वोकैबुलरी क्वेश्चंस आते हैं, आरसी कॉन्सेप्ट देखना है, बेसिक एलआर का डायरेक्शन कोडिंग डिकोडिंग का वीडियो खत्म करना है, देन इधर पाइप्स एंड सिस्टम एवरेजेस फिनिश करना है, फरवरी वाला वीडियो देखना है, एंड देन इकोनॉमी का आपको पार्ट 2 देख लेना है। इकोनॉमी के जो वीडियोस हैं आपको 2 दिन में यहाँ पे फिनिश करने हैं, आपको 4 से 5 वीडियोस मिलेंगे छोटे छोटे, वो सारे फिनिश कर लोगे, इकोनॉमी स्ट्रॉन्ग हो जाएगा। देन हम वर्बल एबिलिटी की बात करें, यहाँ पे आरसी वन का वीडियो, देन यहाँ पे एलआरडीआई, इधर परसेंटेजेस टॉपिक खत्म करना है, मार्च की वीडियो यहाँ पे देखनी है, देन आपको यहाँ पे हिस्ट्री स्टार्ट करना है, तो हिस्ट्री की वीडियोस आपको स्टैटिक जीके में खत्म कर देनी है। उसके बाद आप देखोगे सिनोनिम एंटोनिम्स आप फिनिश करोगे, इधर blood relation ranking, then profit loss, then April के करंट अफेयर्स, देन आपका इधर हिस्ट्री चल रहा है। साथ में भैया आप मॉक्स भी डेली बेसिस पे करते रहो, मतलब जब भी आपको रात में टाइम मिल रहा है 2 घंटे का एक मॉक लगा लो, आपको थोड़ा सा आइडिया लग जाएगा, क्योंकि मैंने आपको बताया है क्वांट्स पे प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन आपको देख के जाने ही जाने हैं। जब प्रीवियस ईयर कर ही रहे हो तो उसे मॉक की फॉर्म में कर दो। तो मैंने आपको क्या करा, जो प्रीवियस ईयर के पेपर है वो मॉक की फॉर्म में बना के दे दिए, तो आपकी स्पीड भी हो गई, प्रैक्टिस भी हो गई, साइमल्टेनियसली आपने प्रीवियस ईयर के पेपर भी सॉल्व कर लिए। तो ये मैंने आपको मॉक का शेड्यूल भी दे दिया, पहले प्रीवियस ईयर, फिर जो हमारे फुल लेंथ मॉक्स है वो आपको सॉल्व करने हैं, ठीक है।
उसके बाद भाई यहाँ पे आपका ग्रामर स्टार्ट हो जाएगा, देन क्रिटिकल रीजनिंग चल रहा है, इधर एनालॉजीज वगैरह चल रहा है, इधर आपका बेसिक एलआर के सारे टॉपिक खत्म हो जाएंगे, फिर advance LR, linear arrangement, circular arrangement जो IIFT में पूछा जाता है, टेबल केसलेट का वीडियो देखना, इधर आपका अरिथमेटिक खत्म हो गया, नंबर सिस्टम चलेगा। देन यहाँ पे मंथ बाय मंथ आप वीडियो देख रहे हो करंट अफेयर्स की, स्टैटिक जीके में आप पॉलिटी तक यहाँ पे फिनिश कर दोगे। इसके बाद यहाँ पे ग्रामर की फर्दर वीडियोस। अब अगर आपका ग्रामर ऑलरेडी स्ट्रॉन्ग है तो आप ये टॉपिक स्किप भी कर सकते हो ग्रामर वाला, आप डायरेक्ट एरर वाली वीडियोस देख सकते हो। जिनका ग्रामर बिल्कुल वीक है वो सारी वीडियोस बेसिक से देख सकते हो। तो ये थोड़ा बहुत फ्लेक्सिबल आप अपने अकॉर्डिंग कर सकते हो जो आपकी करंट प्रिपरेशन है। ये टाइम टेबल मैंने जो एट टू नाइन आवर्स का बनाया है ये उस बेसिस पे बनाया कि आपने अभी तक कुछ नहीं किया हुआ, ठीक है, तब जाके आपको daily eight hours ten hours devote करने पड़ेंगे। कुछ टॉपिक्स आते हैं तो आप अपने अकॉर्डिंग इसको मैनेज कर सकते हो। देन यहाँ पे ग्रामर खत्म हो जाएगा, देन ग्रामेटिकल एरर आप यहाँ पे फिनिश करोगे। इधर आप डीआई का चार्ट, फिर मॉडरेट लेवल के जो टेबल के लिए चार्ट डायग्राम है, data sufficiency, syllogism, set theory and Venn diagram खत्म करोगे। इधर आपका ज्योमेट्री सेक्शन खत्म होगा, देन आपका मॉडर्न मैथ्स खत्म होगा। इधर आपकी करंट अफेयर्स फिनिश हो गई। हमें पता है कि भाई IIFT फेमस है बिजनेस अवेयरनेस के क्वेश्चन भी पूछने के लिए। बिजनेस अवेयरनेस मतलब ये वाला ग्रुप किसके अंडर आता है, इसका सीईओ कौन है, इसका मैनेजिंग डायरेक्टर कौन अपॉइंट हुआ है, किसका मर्जर हुआ है, किसका एक्विजिशन हुआ है, ये वाली इंपॉर्टेंट बिजनेस बुक किसने लिखी है, ये जो टाइटल है, ये जो लोगो है ये किसका है, ये स्लोगन किसका है, टैगलाइन कैसी है, ये सब बिजनेस अवेयरनेस का पार्ट है। तो उसके लेक्चर भी मैंने आपको प्रोवाइड कर दिए ताकि टू द पॉइंट आपकी प्रिपरेशन है। इधर स्टैटिक जीके में ज्योग्राफी फिनिश करोगे, then United Nations, international organisation, awards, sports related books and authors, ये सारे टॉपिक्स आप फिनिश करोगे। डेली बेसिस पर आप मॉक दोगे, सेवन मॉक्स मैंने आपको प्रोवाइड करे हैं, mock one, mock two, mock three, mock four, mock five, mock six, mock seven, and then आप अपना एक दिन का थोड़ा रिवीजन करोगे, रिलैक्स करोगे, क्योंकि भाई अब आपने सब कुछ तैयार कर लिया है। देन ट्वेंटी फोर्थ को आप अपने एग्जाम के लिए अपीयर करोगे। तो ट्वेंटी डेज का बहुत ही सॉलिड प्लान है जिसमें आपका पूरा syllabus end to end complete हो जाएगा एंड आप काफी ज्यादा कॉन्फिडेंट हो जाओगे अपनी प्रिपरेशन को लेके। तो ये जो बैच स्टार्ट हो रहा है, स्टार्ट हो रहा है फिफ्थ जनवरी से ट्वेंटी फोर्थ तक चलेगा। ट्वेंटी डे का एकदम सॉलिड क्रैश कोर्स है। लेकिन अगेन मैं बता रहा हूँ कंडीशन वही है, एट टू टेन आवर्स हमें पढ़ाई करनी है, फोकस अपना लूज नहीं करना है, चाहे कैट कैसा भी आया हो रिजल्ट, चाहे जैट कैसा भी हुआ हो, अच्छा हुआ है बेकार हुआ है, अभी आपका गोल बिल्कुल क्लियर है। सारे एग्जाम आ रहे हैं, हम सारे एग्जाम अपने बेस्ट अटेम्प्ट के साथ देंगे, उसके बाद रिजल्ट्स के बारे में देखेंगे कहां पे सिलेक्शन हुआ है, कौन सा शॉर्ट लिस्ट करना है, कौन सा कॉलेज मिलेगा। अभी वहां पे हमें टाइम स्पेंड नहीं करना है, ठीक है। हमें हंड्रेड आवर्स का वीडियोस मिलेगा जो हमें पूरा का पूरा फिनिश करना है, जो मैंने आपको प्लान दिया उसके अकॉर्डिंग। कोई टॉपिक आप दो बार तीन बार देखना चाहते हो वो देख सकते हो। कोर्स को आप अपने लैपटॉप में एक्टिवेट करो, एंड्रॉइड में एक्टिवेट करो, that is up to you. किसी भी एक डिवाइस में आप कोर्स को चला सकते हो। सेवन आपको फुल लेंथ मॉक्स में आपको प्रोवाइड करूंगा जिसमें आपके detail solution analysis already available होंगे। एट प्रीवियस ईयर के पेपर भी मैंने आपको दे दिए मॉक की फॉर्म में विद सॉल्यूशन। अगर आपको टॉपिक वाइज और प्रैक्टिस करनी है तो टेस्ट जनरेटर का फीचर भी आपको पोर्टल में मिलता है, वैसे उसकी जरूरत पड़ेगी नहीं, वीडियो देख लोगे, एंड टू एंड एनफ है, उसमें बेसिक कॉन्सेप्ट से लेके एडवांस लेवल जो भी आपका IIFT तक पूछा जा सकता है सारा कराया है, डेप्थ भी कवर करी है, विट्स भी कवर करी है। जो कोर्स डिजाइन किया गया है IIFT के बच्चों के लिए डिजाइन किया गया है, ये जो स्टडी प्लानर आपको दे दिया जाएगा सो दैट आप अपनी पढ़ाई को बिल्कुल स्ट्रक्चर कर पाओ। जो पूरा कोर्स है उसका fees structure thirty eight hundred rupees and अगर आपको सिर्फ टेस्ट सीरीज लेना है that also you can avail for eight fifty. Test series तो भाई आपको करनी ही करनी है सो दैट भाई आप कॉन्फिडेंट हो जाओ एंड जिनको एक चैनलाइज तरीके से नेक्स्ट ट्वेंटी डेज पढ़ना है वो पूरा कोर्स भी ज्वाइन कर सकते हैं। टेस्ट सीरीज में आपको पता है सेवन फुल लेंथ मॉक्स मिलेंगे, एट प्रीवियस ईयर के पेपर मिलेंगे, लेटेस्ट IIFT पैटर्न इंटरफेस में मिलेंगे, टॉपिक वाइज टेस्ट भी आपको मिल जाते हैं, इजी मॉडरेट एडवांस अगर आपको सिर्फ ब्रशअप करना है, एंड टेस्ट जनरेटर फीचर अगर आपको एडिशनल टेस्ट अपना क्रिएट करना चाहते हो, ठीक है। तो ये जो कोर्स है ये स्टार्ट हो रहा है कब से? फिफ्थ जनवरी से स्टार्ट हो रहा है। IIFT के रिजल्ट्स आप देख सकते हो, लास्ट ईयर काफी अच्छे रिजल्ट रहे हैं। Shilpi Sinha, this is a right mix, Muskan best decision to enroll, Pujita timely schedule help me to concentrate, Shreyas it was amazing experience. तो अगेन आप देख सकते हो एंड आपने इंस्टाग्राम चैनल पे ऑलरेडी देखे होंगे काफी सारे कैट के रिजल्ट जो हमने कल पोस्ट करे, 98, 99 परसेंटाइल। बट अगेन जो भी रिजल्ट किसी स्टूडेंट का आता है उसमें उसका एफर्ट होता है 70 टू 80 परसेंट, कोचिंग का एफर्ट होता है 20 टू 30 परसेंट। हमारा काम होता है आपकी पढ़ाई को टू द पॉइंट दे, मिनिमम टाइम में आप मैक्सिमम आउटपुट कैसे गेन कर पाओ वो दें। जो कंटेंट आप शायद फाइव सिक्स आवर्स में पढ़ोगे वो हमने कंडेंस करके वन आवर में आपको प्रोवाइड कर दिया है, लेकिन अगर आप वो वन आवर भी नहीं देखोगे तो फिर वेस्ट है। मान लो भाई मैंने मेहनत करी है, मैंने एक वीडियो रिकॉर्ड करा है जिसमें पूरा टॉपिक मैंने आपको समझाया, पूरी रिसर्च करके बेसिक कॉन्सेप्ट से लेकर डिफरेंट डिफरेंट वैरायटी कवर करी, इतने क्वेश्चंस करने में हो सकता है आपको यहाँ पे फोर आवर्स फाइव आवर्स लगे, हमने आपको वन आवर में कंडेंस करके दे दिया है, लेकिन वो आपको वन आवर तो करना पड़ेगा ना। अगर आप वो भी नहीं करोगे तो कैसे रिजल्ट आएगा। तो अगर आप अपने डेडिकेशन देने के लिए तैयार हो, कमिटमेंट देने के लिए तैयार हो, देन आप ज्वाइन करो एंड आपको ऑटोमेटिकली काफी ज्यादा कॉन्फिडेंस मिलेगा एंड अपनी प्रिपरेशन पे आप काफी ज्यादा बिलीव करोगे, मॉक्स लगाओगे, प्रीवियस ईयर पेपर सॉल्व करोगे जैसे जैसे हम लोग प्रोवाइड कर रहे हैं, and you will be in a very good space, ठीक है। So all the best, thank you so much. कोई query है तो इस नंबर पे पूछ लेना, अदरवाइज आप वेबसाइट पर जाके आप डायरेक्टली एनरोल कर सकते हो। Take care.